आउज बिल्हम श्यत्वान रजीम, इस्मि लो रह्मान रेहीम, my dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear Students, my name is नहीं आपकी मिलने शाहिर बटी and you are watching शाहिर बाटी YouTube channel. Dear Students, आज के इस वीडियो लेक्शर के अंदर में फस्त यर इंग्लिश की जो पोईम है, पौइम नुम्बर फाइव जिसका नाम है इन दा स्ट्रीट आफ दा फूरूट स्टाल्स आज की इस वीडियो लेक्चर के अंदर मैं इसको पढ़ने जा रहा हूँ इसकी ट्राइशन करूँगा उमीर है कि आपको ये वीडियो लेक्चर जो है ये पसंद आएगा अच्छा शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दू कि ये जो पौइम है ये वार और वार के जो अलाम्स है उसके जो खतरात है उसको डिसकस कर रही यनि इसका जो सेंट्रल आइडिया है जो की पॉइंट है वो ये है वार एंड वार अलाम्स ठीक है जन्ग और जन्ग के खतरात अब शायर जो है वो उसे हर तरफ ना एक खौफ की कफियत है यह वो खौफ फेल करता है लेकर जब बच्चों को देखता है तो बच्चे जो है वो अपनी जिन्दगी को एंजॉय कर रहे हैं वो जो फूरूट है उसको एंजॉय कर रहे हैं तो उस वक्त उसे एक उमीड की किर फल हैं जिनको वो खा रहे हैं उसको वो इंजॉय कर रहे हैं ठीक है तो शायर जो है वो उन बच्चों को देख रहा है जो जंग की तबाहकारियों से बेखबर उनके पास जो भी थोड़े बहुत पैसे हैं उसे वो फल खरीते हैं और इसको बड़े एक मौसुमाना तरीके से हैं कि उनके सारा जो मौ है वो वेट हो जाता है फलों के रस से तो इसकी ट्रांजरेशिन जो है वो शुरू करते हैं विक्स बैलंस फ्लेम अ डार्क ड्यू फॉल्स इन शाम का वक्त है अरे डार्क ड्यू फॉल्स का मतलब है कि आस पढ़ रही है ठीक है यानि शबनम तो हो पढ़ती है यहां पर लिखा ड्यूज ठीक है न वो फॉल कर रहे है यह शाम का वक्त है सनाटा है धुंदलका है हंदेरा है और आस पढ़ रही है इन दा फूरूट आफ इन दा स्ट्रीट आफ दा फूरूट स्टाल्स और एक गली है जिसमें मुक्तले फलों के जो ठेले है हैं वो लगे हुए है जिसमें फलों के मुक्तले फलों के जो ठेले हैं जो स्टाल्स हैं वो लगे हुए है और वहां पर क्या है जी मैलन गावा जो फलों के नाम है वो है मैलन गावा मेंडरिन इस और नेम्स आफ तर फूरूट यह उन स्टाल्स के उपर यह फल पड़े हु वो conical शेफ में पड़े हुए जिस तरह एक ठेले वाला जो होता है या जो fruit श्टाल वाला होता है वो एक conical शेफ बनाता है फलों को इस तरह डेकॉरिट करता से जाता है customer को attract करने के लिए तो ये भी parameters यानि इन अ कॉनिकल शेफ में जो फाले हैं वो स्टाल्स के उपर पड़े हुए है गलो रेड हाट गोल्ड हाट फ्राम विदन और अंदर से ये जो है जब इनको चीरते हैं तो इन से जो है वो जो जूस निकलता है अंदर से ये जो फल है वो रेड हाट है और गोल्ड हाट है यानि अंदर से ये सुरुख भी है और सुन with a coin to spend ये जो बच्चे हैं जो मासोञ बच्चे हैं स्याह चोरों वाले जो बच्चे हैं जो जंग की तबाहकारी हों से हालाज से बेखाबर हैं अगुनल्ड में सि्क्काह है एक रुपए के लिए आंसिके के लें हर्च करने के लिए वह One बूबा के आते हैं एंटिर दा लेंटर्ण लेंटिन भीट ठी आंटर्ण ओपिट ठीकbir को यह वह लालटन जा रूपते है उससे रोशनी का एक और मेंट इएधा यह उए। बहुन भी चुत एक और मेंडृट भी रिटिते हैं उसके बारे चीजिए दा मून कमपेक्टेड टू अर रिंड हैं ऐसे लगता है कि वह जो फाल है शायर को ऐसे लग रहा है कि जैसे उनकी जो जो स्किन है वो सुकड़ गी हो कमपेक्टिड का मतलब है कि वो रिड्यूस कर गी हो वो सुकड़ गी हो दा मून कमपेक्टिड और रिंड और ऐसे लग रहा है क्योंकि वो एक मुशाबत उसने क्रेट की है वो जो फाले हैं वो गोल है तो उसने उसको रिजम्बल किया है चान के साथ यानि जैसे यानि हालात इतने खराब लग रहे हैं कि जैसे चान जो है वो सुकड़ा सुकड़ा लग रहे है The sun is in the sun in pitted skin और शायर को ऐसे फील हो रहा है जैसे जो सूरज है उसका जो चेरा है वो दागदार है यानि वो कहना वे चाहता है के हालात यू है वो बड़े खराब है और जंग की जो तबहकरिया हैं उनको वो अबसर्व कर रहे है जिन्दकी की जो रौनके हैं वो मान पढ़की हैं हार तरफ एक सनाटा है हर तरफ एक गम है अच्छा लेकर बच्चे से बेखबर है बच्चे क्या करते हैं वो जो उनके पास थोड़ी बहुत पैसे हैं जो कौाइन्स हैं उन से वो फाले करीड़े हैं औरius को फिर ब्रेक ओपन करते हैं यानि तोड़ते हैं और खोलते हैं लिटा गोल्ड और सिल्वर फाउंटेन वैट और उसको वो खाने लग पड़ते हैं मतलब यह है को उसको खाना शुरू कर देते हैं और इतना मगन होगर खाते हैं कि उनके जो चेहरा है उसके उपर जो फ़लों का रस है वो लग जाता है और उनका जो चेहरा है वो वेट हो जाता है Mouth, Fingers, Cheek, Nose, Chin यानि उनका सारे चेहरे के उपर Finger के उपर भी फरू का रस लग जाता है Mouth के उपर भी लग जाता है Naat के उपर भी लग जाता है Chin, Chin कहते हैं ठोड़ी को इसके उपर भी लग जाता है Radiant as Lantern और उनका चीह था चमग ले लग पड़ता है कि जिस तरह लाड़ टैन जो है वो चमग रही थी ये फॉर्गेट तदार्क स्ट्रीट आाइम स्टेंडिंग इन और वो इस चीज से बेखाबर हैं वो बिचे जो हैं वो इस चीज से बेखाबर हैं कि इस आलम में कोई हंधेरी गली में खड़ा हुआ जो आदमी है वो उनको अबजर्व कर रहा है यानि वो जंग की जो तबाह कारियां हैं जो उसके जो खत्रात हैं उससे बेखबर होके वो फलों को इंजुआए कर रहे हैं तो अमीद एडियर सुडेंट्स के आज की वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा इसके साथ इस शाहर बटी को इजाज़त दीजिए अल्लाहाफिज